प्यारे nabi की पैदाइश का एक किस्सा है तुम्हें सुनाए, दूध हलीमा का पीते ही माँ का रुतबा उसे दिलाए, तुझको मुबारकबाद हलीमा। प्यारे nabi की माँ कहलाए, गोद में रहकर भी आका ने कुछ ऐसा इंसाफ दिखा, एक तरफ का दूध ही पीते दूजी तरफ ना हाथ लगाए, अपने दूध ही भाई का वो हक ना मार कभी भी खाए, उसके साथ में जंगल जाकर बकरी भी है आप चराए, काम हुआ जो कुछ भी घर का उसमें भी वो हाथ बटाए, काम हुआ जो कुछ भी घर का। बचपन कैसे आपका गुजरा हर कोई ये सुनता जाए, जब सरकार हमारे सुनिए। 2 बरस की उम्र को आ दाई हलीमा ने सोचा, इनको माँ से जा मिलवा, जब कुछ दूरी पर था makka, सूरज ने गर्मी बरसा, रुक गए वो एक पेड़ के नीचे, ताके कुछ आराम तो पाए, ठंडी ठंडी हवा लगी तो सो गए वो थे थके थकाए, सरकारे दो आलम उनसे थोड़ी दूर निकल के आए, नींद हुई जो उन पे तारी, सो गए वे भी फर्श पे हाय, नींद हुई जो उन पे तारी। पेड़ झुके साए की खातिर ताके उन तक धूप न आए, पत्तों ने ढक लिया nabi को, मैला ना वो तन हो जाए, सूरज भी ये देख के मंजर कैसे ना आखिर मुस्कान, पत्तों के नीचे भी रहमत Allah की झूला झुलवा। दाई हलीमा जब के जागी, आका उसको नजर नया, ढूंढा उनको चारों जानिब, सबसे पूछा कोई बता, रोती थी ये सोच हलीमा, ढूंढ के अब वो कहाँ से ला, आमिना बीबी की खिदमत में अब क्या मुँह लेकर वो जाए, आमिना बीबी की खिदमत में। हाँ। खाली गोद वो पहुंची makka, nabi के घर जो आए, सुनकर उससे हाल सारा। आम nabi ने चीख मचाए, सुनकर उनकी चीख मुतल्लिब दौड़े उनके पास में आए, रो रो कर उनको भी हलीमा ने जब सारे हाल बताए, ढूंढने वो बच्चे को निकले और उसी जंगल में शाम हुई जाती थी अब तो। पेड़ों के बढ़ते थे साए, जहां रुकी थी दाई हलीमा। सारे लोग वहां जब आए, सबकी जान में फिर जान आई। उन्हें मोहम्मद नजर जो आए, सबकी जान में फिर जान आई। हाँ, दाई हलीमा दौड़ के आए और उन्हें फिर गोद उठाए, लाखों बोसे किया निछावर, घंटों उन पे प्यार लटा। जंगल से फिर आई वापस, आहा, बच्चा माँ को दिया थमा और बोली लो अपनी अमानत, तुम्हें अमानत राह से आए, जब तक जिंदा रहूंगी मैं तो भूल न पाऊं इसे भुला, सोच के इस बच्चे से जुदाई दिल ये मेरा बैठा जाए। आमिना भी ये सुनकर बोली, दिल छोटा ना कर तू हाय, अपने साथ मेरे बच्चे को फिर दोबारा लेती जाए, अपने साथ मेरे बच्चे को। हाँ, हाल नहीं अच्छा मक्के का, फैली है बीमारी हाय, रोज यहाँ मरते हैं बच्चे। मौला इस पे करम फरमाए, अपने पास ही इसको रखना, जब तक ना बीमारी जा, जब तक ना माहौल हो बेहतर, जब तक ना कोई बुलवा। ये सुन कर ले आई हलीमा, यानी फिर सरकार जो दाई हलीमा के घर में फिर के पोतरब के मंजर छा, फिर खुशहाली ही खुशहाली। खुशियों के चहुर साए, हूरो मलक ने फिर से आकर नगमे जन्नत वाले गाए, हूरो मलक ने फिर से आकर। आहा, दाई हलीमा के घर में जब आका ने कुछ वक्त बिताए, पाँव पाँव चलने लगे जब, घर से जंगल तक भी दाई हलीमा के बेटे संग वो बकरी भी खूब चरा, सुबह से लेकर शाम तलक वो रोजाना ही साथ निभा। एक दिन का ये जिक्र है सुनिए, बकरी चराने जब ना आया दाई हलीमा के बेटे से, रे बड़े सारे संभल न पाए। ऐसे में एक भेड़िया आया और एक बकरी दिया उड़ाए। हाल ये सारा जब जंगल का उस लड़के ने आके सुना, हाल ये सारा जब जंगल का। हाँ, ए मनहूस खबर सुनते ही माँ ने काफी रंज दिखाए, काफी उस बच्चे पे बिगड़ी, बैठ गई मुंह को लटकाए। रंजो अलम में देख के माँ को, आका उनके पास में आ जाता हूँ मैं ढूंढने जंगल, तुम न करो आका फरमा, किसमें इतनी हुई है हिम्मत, nabi की माँ की बकरी खाए, ऐसा अगर हुआ है भी तो Allah है मेरी बकरी छुड़ा। एक कर सरकार दो आलम, लड़के के संग जंगल आ, किसने मेरी बकरी खाई, आते ही आवाज लगाए, किसने मेरी बकरी खाई। हाँ, सुनते ही आवाज मोहम्मद दौड़ के सारे भेड़िए आए, आते ही दी उनको सलामी और अदब से ए फरमा, ए है हम सब की गुस्ताखी, आपको जंगल तक दौड़ा, किसकी हिम्मत आपकी बकरी इस जंगल में चट कर जाए, सही सलामत है वो बकरी, कौन उसे आंखें दिखला, भूखा भी ना रखा है उसको, हमने उसको खूब चराए, बातें थी ये मेरे आका, आप कई दिन जब ना आए, हम सब का दिल हुआ परेशान, आपका जब दीदार न पाए, हम सब का दिल हुआ परेशान। इस गलती की जो भी सजा हो दे दो, हमें सर को झुकाए, हमने तुमको तंग किया है, हमने है खेल रचाए, आपके आते ही मेरे आका, हमने सुकून और चैन पाए, Allah का ये फजल करम है आपका जो दीदार कराए, उनकी बातें सुनकर आका धीरे धीरे से मुस्काए, उनके पास में जाकर उनके सर पे अपने हाथ फिराए। भेड़ियों को मिल गई थी माफी, अपनी किस्मत पर इतराए, अपनी बकरी लेकर आका वापस अपने घर को आए, अपनी बकरी लेकर आका। उम्र मुबारक आपकी जब 6 साल हुई तो घर आए, उनकी माँ के पास हलीमा ने लाकर उनको पहुंचाए। आमिना बीबी ने कुछ दिन तक आका के ही नाज उठाए, माँ की ममता क्या होती है कुछ ज्यादा वो देख न पाए। वालिद की तुरबत पे आका एक दिन माँ के साथ जो आए, माँ ने ये रोकर बतलाया, बाप है इसमें तेरे समाए। वालिद की वो कब्र पे रोए, आंसू माँ के संग बहाए, घंटों रो धो कर वो दोनों घर की जानिब कदम बढ़ाए, घंटों रो धो कर वो दोनों। रास्ते में ही माँ की हालत ऐसी बिगड़ी, हाय हाय आमिना बीबी बच ना पाई। आपने आंसू बहुत बहाए, प्यारी माँ का दर्द जुदाई सहकर भी तो सहा न जाए। याद आती थी जब जब माँ की, नन्हा सा दिल फट फट जाए। दादा ने जब हाल देखा, आपके आंसू खुश्क कराए, आठों पहर उन्हें रखते थे अपने सीने से चिपकाए। आपने थोड़ा सुकून जो पाया, दादा के भी उठ गए साया ने उनकी शफ़क़त छिन गई, दुनिया छोड़ गए वो हाय, यानी उनकी शफ़क़त छिन गई। दादा की शफ़क़त छिनते ही एक पल को भी चैन न पाए, देखे अबू तालिब हालत, आपके सर पे हाथ फिराए। आपके थे वो चचा हकीकी, उनके जब साए में आए, उनकी खास मोहब्बत पाकर अपनी किस्मत पे इतरा। 11 बरस के आप हुए तो चचा के साथ में बाहर आए, उनकी तिजारत में आका ने बढ़ चढ़ उनका हाथ बटा। एक दफा का जिक्र है सुनिए, मुल्क के सामने वो दोनों आए, देख के उनकी भोली सूरत। एक राहिब ये लगा बता, देख के उनकी भोली सूरत। जो कुछ है इंजील में लिखा उसके तहत समझ में आए, ये पैगंबर हो सकते हैं, इनको रखना जरा बचा। तुम हो चचा इस बच्चे के तो रखना इसको गले लगाए, उम्र हो इस बच्चे की लंबी, बुरी नजर से खुदा बचाए। गरज अबू तालिब ने उन पर और भी ज्यादा प्यार लुटाए, रफ्ता रफ्ता जबा हुए वो और बढ़े शफकत के सहाय। आप कथा 1 लाख भी ऊंचा, नाम तिजारत में भी कमाए, घर में कोई कमी नहीं थी, खुशहाली के दिन थे आए, घर में कोई कमी नहीं थी। हाँ, शहरे makka में एक औरत खूब तिजारत थी फैलाए, उसकी शोहरत दूर तलक थी। दौलत उसने खूब कमाए, बेवा हो गई थी वो औरत। हुस्न को रखा फिर भी बचा, उसकी ईमानदारी के भी चर्चे थे घर घर में छाए। नौकर चाकर के जरिया उसने है कारोबार चला, नाम खदीजा भी था उनका, नाम तिजारत में थे छाए, बड़े बड़े ताजिर भी उनके नामे मुबारक से घबराए। ऐसा कारोबार था उनका जिसने हर सू धूम मचा, ऐसा कारोबार था उनका। इधर हुए बूढ़े अब तालिब आका कारोबार चलाए, बोझ तिजारत का फिर आनी तन्हा ही सरकार उठाए। आपकी मेहनत और लगन के चर्चे जब मक्के में छाए, प्यारे nabi को प्यार से एक दिन बीबी खदीजा ने बुलवाए और कहा, ये प्यारे मोहम्मद मेरे मन में है यो आए, मिलके कारोबार करें हम, आपकी मर्जी में घर आए। उनकी बातें सुनकर सारी सोच के आका ये बतला, ठीक है सब मंजूर है हमका, मिलके कारोबार चला, ठीक है सब मंजूर है हमका। हाँ। दूसरे दिन सरकार हमारे माल तिजारत साथ उठा, एक गुलाम खास को लेकर मक्के से बसरा को आए। Allah का एक खास करम था, बहुत मुनाफा आप कमाए, सारा मुनाफा ला के खदीजा के हाथों में आप थमा। देख के इतना सारा मुनाफा, फूले खदीजा भी न समाए, आपका हिस्सा आपको देखकर खुशी खुशी घर को लौटा। फिर एक गुलाम खास से पूछा, सफर का सारा हाल बताए, उसने जो कुछ देखा सुना था सारा हाल लगा बतलाए, उसने जो कुछ देखा सुना था। बोला बीबी मक्के से जब आगे को हम कदम बढ़ाए, ऐसा ऐसा मंजर देखा, मेरी समझ में जो ना आए। हैरत होती थी कि मोहम्मद धूप की जद पे जब भी आए, पेड़ झुके पड़ते थे उन पर, बादल कर देते थे साए। सूखे पेड़ के नीचे पहुंचे, फौरन उसमें पत्ते आए। वीराने में कदम जो रखा तो उसमें हरियाली छाए। मुझको गुलामी खास न समझा, मुझ पे भी शफकत फरमाए, अपने साथ में रखा मुझको, अपने साथ मुझे खिलवाए, अपने साथ में रखा मुझको। हाँ। आपकी तारीफें सुन सुन कर लगी खदीजा भी मुस्काए, आपको देखा आपको परखा, सच्चाई ने मन बरमा, दिल ही दिल में दुआएं मांगी। Allah ये किस्मत खुल जा, अब्द मोहम्मद मुझसे कर ले, कासे मौका जल्दी आ। ये सब सोच के अपने दिल में रिश्ता के घर भिजवा, सुन के अबू तालिब फौरन अपने भतीजे से फरमा, रिश्ता खदीजा ने है भेजा। बोलो तुम्हारी क्या है राय, प्यारे nabi ने हामी भर दी। इसके चर्चे घर घर छाए, प्यारे nabi ने हामी भर दी। आहा, सबको थी इस बात पे हैरत, सबने चर्चे खूब चलाए। 40 साल की एक बेवा ने जवा कुंवारा सोहर पाए, हजरत थे 25 बरस के। ऐसे हसीन हो जवान हाँ, जिनसे शादी करने को हर एक लड़की थी ख्वाब सजाए। बिजली सी गिर पड़ी ये सुनकर हर लड़की के दिल पे हाँ, अक्त खदीजा से फरमा करे। प्यारे मोहम्मद हुए पराए, मौला की मर्जी भी यही थी। अक्त खदीजा से फरमा, शादी करके प्यारे nabi ने प्यार से अपने घर को सजा, शादी करके प्यारे nabi ने। हाँ, कुछ दिन तक तो शादी करके चैन रहा आराम बपाए, फिर बदले हालात कुछ ऐसे, घर में चैन से टिक ना पाए। ऐसा लगता था कोई से रह रहे अपनी चमक दिखाए, कभी तो पर्दे से बाहर हो, कभी तो पर्दे में छुप जाए, कभी पहाड़ी पे रोशन हो, कभी तो काबे में छा जाए, दूर कभी हो जाए नजर से, कभी तो अपने पास बुलाए। पीछा करते करते उसका एक दिन आप पहाड़ पे आए, गारे भयानक था एक उसमें, वहां भी वो तशरीफ कुलाए, गारे भयानक था एक उसमें। हाँ, मक्के से कुछ ही दूरी पर गारे है वो तारीख बताए, हिरा है नाम उसी का सुनिए। रूहुल अमी जहाँ पे आए, आप वहाँ रहते थे जाकर, डर से जहाँ कोई ना जाए, इंसा तो इंसा है परिंदा, जहाँ पे जाने से घबरा, ऐसे वीराने में आका। आपने कितनी रात बिताई याद इलाही करने को, उस गारे में आका हर दिन घर से निकले सुबह को लेकिन शाम तलक भी लौट न पाए, देख के उनका हाल परेशान, दिल भी खदीजा का घबरा, देख के उनका हाल परेशान। एक दिन की ये बात है सुनिए, गारे हिरा में आप जो आए, याद इलाही में थे खोए, बैठे ऐसा ध्यान लगाए, गई भी शक्ल हुई एक जाहिर, देख जिसे आका घबरा, थर थर कांप उठा दिल उनका, खौफ के मारे वो थर्रा, शक्ल वो फिर नजदीक में आई, और कहा सर को झुका, मौला ने भेजा है सलामी, तुमको सलामी राह से यहाँ, मैं जिब्रील हूँ एक फरिश्ता, मुझसे क्यों हो तुम घबराए, साथ में अपने हुक्म खुदा से, पहली वही है लेकर आए, साथ में अपने हुक्म खुदा से। हाँ, पहली वही है इकरा बिस्मे फलक से इसको साथ हिलाए, इसको पढ़िए आप मोहम्मद, ए फरमान है लेकर आए, सरकारे दोनों आलम ने कहा कि पढ़ना मुझे नया, उम्मी हूँ मैं उम्मी बिल्कुल, मुझसे ए सब कहा न जाए, सुनकर जिब्रील अमीने आका को सीने से लगा, धीरे धीरे उनको भींचा, ताकि दिल रोशन हो जाए, इल्मो अमल के सारे दर Allah ने जब उन पे खुलवा, फिर कैसे ना दोनों आलम आका पे रोशन हो जाए, फिर कैसे ना दोनों आलम है। आहा, रोशन होते ही दिल सीना इल्मे गैब उन्होंने पाए, रूहुल अमी हुए जो गायब, चहन लगा उनका चकरा, तबीयत में नासाजी आई, लगी हरारत रंग दिखाए, ठंड के मारे हाल बुरा था, किसी तरह से घर को आए, कांप रहे थे थर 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 थर, बीबी ने कंबल उड़वा, प्यार से उनका दिल बहलाया, ताकि कुछ आराम तो आए। बीबी खदीजा ने फिर पूछा, आपको क्या हो गया है हाय, गारे हिरा की सारी बातें आपने धीरे धीरे बताए, गारहिया की सारी बातें। हाँ। सुनकर उनकी बात खदीजा बोली, कुछ ना गम फरमाए, Allah सब कुछ ठीक करेगा। आगे आगे देखते जाए, फिर ये सोचा प्यारे nabi को बातों बातों में बहलाए। आका से ये सोच के बोली, ए सरताज मुझे बतला, इकरा बिस्मे क्या आयत है, मुझको भी तो जरा सुना। सुनकर वो यह काम इलाही, अपने मुकद्दर को चमकाए, अपनी बीबी को फिर आका आयत सारी लगे सुना। सुनकर पहली वही को उनका कैसे ना तन मन खिल जाए, सुनकर पहली वही को उनका। फिर आका से फरमाई, आपको दूं एक बात बता, एक दिन ख्वाब मुझे आया था, कहता था कोई मुझे सुना, तुमको मुबारक होए खदीजा, तूने बड़े हैं रुतबे पा, तेरा शोहर एक nabi है, nabi की बीबी तू कहला, तुझ पर है कुर्बान खुदाई, जन्नत भी तुझ पर तेरा, तुझको हासिल है महबूबी। मौला ने किस्मत चमका, eid मिलादुन नबी और बचपन सैफी ने है दिया मिला, सोने की खातिर अब संजो, क्यों ना इसको झूम के गाए, सोने की खातिर अब संजो, क्यों ना इसे को झूम के गाए, सोने के से यह कैसे आए, सोने के से यही कैसे आए, क्यों ना इसे को झूम के गाए।
सामीन हजरात, ये प्रोग्राम Sonic enterprises के जानिब से पेश किया जा रहा है। अभी आपने eid मिलादुन नबी और बचपन का वाकया सुना। इससे आगे का वाकया बहुत ही जल्द Sonic enterprises के जानिब से आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। सुनना ना भूलिएगा।